और दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त पर दिकुण और आपका स्वागत है जैस नाम है आपकी फर्माइशन दोस्तों आज मैं आपको बता हूँगा कि किस तरह से आप जो है आपको बताता हूँ आप चाहे तो इसको प्लास्टिक में भी रख सकते हैं और इसको फ्रीजर के अंदर रखना है तो मैं यह डबे के अंदर रखा हूं देखिए आप देखिए इस तरह से इसे कि अगा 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 तो दोस्तों यह देखिए मैं इसको फ्रीजर में रखना हूँ इसको बारा घंटे के लिए रखूँगा दोस्तों आप चाहें तो इस नारियल को जो है प्लास्टिक में जो है आप पैक करके भी इस पर रख सकते हैं अगर आपके पास अगा डबा नहीं है तो और आप डब अगर दोस्तों 12 घंटे हो चुके हैं अब हम देखते हैं फ्रीजर के अंदर में क्या हाल है नारियल का कि अ कि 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 और देखें दोस्तों नारियल का क्या है नारा रेंटे हो चुकिए है कि कि अज़ना हो चुका है कि देखिए दूसरे दिखिए कैसे क्रैक हो गया दिखिए कि इस तरह से एक तब हम इसे जो है शाबूत निकालेंगे यह देखिए कि इस तरह से क्रैक हो चुका है के सदाओ में चुका है कि अज़ी में आखिए के अज़ीन दिखिए कोचा है कि अज़ीन कि अज़ीन आखिए का हमे नवीन के इस भीए अंवसरे का शाओ अचाओ में काहड़ी दुदकिए कि अपगाएब आए गाइब को तो इजडे अपगाएब को इब हमाने गाइब कर दो कर दो हो और में है को ऑा कंपी है जया है जया है जया है जया है या कर दो अ अ अ अ अ अ कि यह दोस्तों यह शाबूत निकल रहा है कि देखिए कि अब दोस्तों यह देखिए पानी इसका निकल रहा है हलका हलका कि यह दोस्तों यह दोस्तों कि धरा भे चाल को सिर्दण है कि यह टोस्तों यह दोस्तों यह कि यह दो दूराव कि पूड़ ऑना है तो दोस्तों यह देखिए पूरा साबुत गोला निकल आया है तो इस तरह से आप भी निकाल सकते घर में तो दोस्तों आपको यह जानकर जरूर पसंद आएगी आप जरूर इसको ट्राइग कीजिए इसी की साथ मुझे इसकार करम से जाने की इजाज़त देजिए नमस्कार जाए हैंट